मुझसे पूछा गया कि आप मुस्लिम शासन के बारे में ही क्यों लिखते हैं। मेरा उत्तर है, मैं हिंदू मुस्लिम नहीं बल्कि उन जगहों के लोकल इतिहास को उजागर करने की कोशिश करता हूं। उस जगह हिंदू राजा हो या नवाब,इतिहास में उनके योगदान पर लिखने की कोशिश करता हूं। कहा गया इन पर लिखने का क्या फायदा? मेरा कहना था, जरा आज की मौजूदा शासन व्यवस्था को मुगल व ब्रिटिश काल की शासन व्यवस्था के इतिहास से तुलना कर देखें, क्या कोई फर्क आया है या नहीं। इसी से,लोकल इतिहास जानना क्यों जरूरी है, समझ में आ जाएगा। तो आज हम चलते हैं उत्तर प्रदेश के एक प्राचीन शहर मेरठ में, जहां विभिन्न समय काल में विभिन्न नवाबों का शासन रहा है। ब्रिटिश काल में हम मुस्तफ़ा कैसल पर बात कर चुके हैं। औरंगजेब यूनानी पद्धति अरब से भारत में लेकर आया। भारत में व्यापक प्रचार व प्रसार करना शुरू करने का काम विभिन्न क्षेत्रों में तैनात अपने फौजदारों को सौंपा। नतीजतन दूर दूर तक इस्लाम के साथ यूनानी का भी प्रचार व प्रसार हुआ। मेरठ में एक नवाब थे खैर अंदेश खान कम्बोह पुत्र नवाब मोहब्बत खान कम्बोह। इनके पुरखे तीन मुगल बादशाहों के अंतर्गत काम कर चुके हैं। समरकंद उज्बेकिस्तान के उत्तर में कुंबाह नाम की एक नदी है कुंबाह। उस जगह के मूल निवासी होने के कारण ही कम्बोह कहलाए। मेरठ में खैरनगर nawab khairandesh खान ने ही बसाया था। नगर नौ गेटों से घिरा था। अब केवल तीन ही बचे हैं। इनमें से एक है खैर गेट, जो अब लगभग खंडहर में तब्दील हो चुका है। क्या है इस खंडहर का इतिहास, आइए जानने की कोशिश करते हैं। शुरू में nawab khairandesh खान ने खुद को दारा शिकोह के साथ जोड़ा, लेकिन दारा शिकोह की मृत्यु के बाद औरंगजेब की सेवा में आ गए। औरंगजेब के समय खैर अंदेश खान इटावा में सेना कमांडर थे। औरंगजेब के शाही दरबार से जुड़ने पर खैर अंदेश खान की मानद उपाधि व पंज हजारी सैनिकों का कमांडर का पद दिया गया था। इटावा में सराहनीय सैन्य सेवा के लिए शून्य दशमलव सात मिलियन दरहम का पुरस्कार भी मिला था। बहादुर शाह के शासनकाल के दौरान उनके मनसब को छह हजार घुड़सवारों में अपग्रेड किया गया। नवाब ने सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में खैर उल मस्जिद वर्ड मुआहिब नामक एक बेहतरीन मस्जिद भी बनवाए। इटावा में खैरंदेशपुर व दारुल शिफा की स्थापना की और दिल्ली में मोहल्लों को अपना नाम दिया। अपने जीवन के अलग अलग समय में रोहिलखंड, बिहार, इटावा, बंगाल, कलाबाग और हमूरी के गवर्नर रहे। वर्तमान में nawab khairandesh खान का मकबरा बदहाली और उपेक्षा की स्थिति में है। चारों ओर कब्जा कर लिया गया है। यह मेरठ शहर की सांस्कृतिक विरासत के लिए एक बड़ी क्षति है।
nawab khairandesh Khan के तीन बेटे थे। पहला बेटा नवाब खैर अंदेश खान सानी, दूसरा नवाब खैरियत अंदेश खान व तीसरा खैर अंदेश खान सालस। तीनों ने बरेली व कश्मीर में मुगल बादशाह औरंगजेब के अधीन गवर्नर व पांच हजारी मनसब व बादशाह बहादुर शाह के अधीन छह हजारी मनसब थे। तीनों ने बरेली व कश्मीर में खैर नगर, बाजार व दारुल शिफाओं का निर्माण कराया। यूनानी हेल्थ सेवाएं प्रदान करना नवाब खैर अंदेश खान कम्बोह की बहुत बड़ी उपलब्धि थी। पोस्ट अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें व सब्सक्राइब अवश्य कर दें।